हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज मैं आपको वक्री शनि के बारे में एक जानकारी दूंगा कि वक्री शनि किस प्रकार से विवाह में देरी करता है, और यदि आपकी कुंडली में शनि वक्री है तो यह स्थिति आप अवश्य देखें। आज जो योग बता रहा हूं इस योग को अवश्य देखें और शनि के उपाय भी बताऊंगा। यदि ऐसी स्थिति है तो क्या उपाय करेंगे तो आपको लाभ मिलेगा, विवाह समय पर हो जाएगा। और यदि आपकी जो संतान है उसकी आयु कम है तो अभी से ही जागरूक हो जाएं ताकि आगे जाकर कोई समस्या ना हो। शनि वक्री है इस बात का पता कैसे करें? आप अपनी कुंडली खोलें और देखें तो एक दो पेज यदि आप पलटेंगे तो वहाँ पर आपको मिलेगा कि सारे ग्रह स्पष्ट उनके राशि अंश कला विकला लिखे हुए होते हैं और शनि के आगे वह शब्द हिंदी में लिखा हुआ होगा और यदि अंग्रेजी का शब्द देखें तो आर शब्द लिखा हुआ होगा। इससे यह पता लग जाएगा कि आपकी कुंडली में शनि वक्री है। और यदि शनि वक्री है तो आज जो स्थितियां बता रहा हूं उन्हें ध्यान से देखें। हमारी जो कुंडली है उसमें शनि सामान्य स्थिति देखें तो शनि सप्तम भाव में बैठा हुआ है तो विवाह में देरी करता ही है, लेकिन वक्री शनि है तो इसकी स्थितियों पर अवश्य नज़र डालें, क्योंकि वक्री शनि और ज़्यादा देरी कर सकता है। विवाह में अधिक देरी हो सकती है यदि शनि आपकी कुंडली में आज जो बता रहा हूँ उन स्थितियों में है। तो कुंडली खोलें और देखें और दो भावों पर विशेष नज़र रखें। विवाह का भाव सप्तम भाव तो है ही, लेकिन इसके अलावा दूसरे भाव पर भी नज़र रखें। द्वितीय भाव, कुंडली का दूसरा भाव यहाँ पर आपको दिखेगा द्वितीय भाव। द्वितीय भाव अर्थात धन का भाव भी है और कुटुंब का भाव भी है। आपका लड़का है, विवाह करेगा तो पत्नी घर आएगी, एक नया सदस्य जुड़ेगा, तो दूसरा भाव कुटुंब का भाव है। दूसरे भाव से हम परिवार के सदस्यों की स्थिति देखते हैं। परिवार में नई संतान हो रही है, संतान का जन्म हो रहा है या नया सदस्य जुड़ रहा है, तो दूसरे भाव से इस स्थिति को हम समझते हैं। और यदि लड़की है तब भी एक अन्य परिवार से जुड़ना, नए सदस्य परिवार के साथ जुड़ते हैं तो वह भी एक योग है और उसको दूसरे भाव से देखते हैं। तो द्वितीय भाव और सप्तम भाव, ये दो भाव महत्वपूर्ण भाव हैं, इन पर नज़र रखें और शनि को देखें। कुंडली में शनि यदि वक्री है और शनि की दृष्टि सूत्र क्या है समझें। इस चैनल के माध्यम से नियमित नए नए सूत्र बताए जा रहे हैं और यह जानकारी, इसमें से छोटी सी जानकारी पूर्व में मैं दे चुका हूँ। तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। नीचे सब्सक्राइब का लाल बटन है, उसे दबाएंगे तो सारी जानकारियाँ आपको समय पर मिलती रहेगी और आने वाले समय में कोई भी ऐसी जानकारी नहीं होगी जो आप तक समय पर ना पहुंचे। तो बेल आइकन भी अवश्य दबाएं। तो दूसरा भाव जो है उसको देखें और सप्तम भाव को देखें, वहाँ पर शनि की दृष्टि है, वक्री शनि की दृष्टि है तो समस्या रहती है, विवाह में देरी होगी। अब शनि की दृष्टियाँ कौन-कौन सी होती है? शनि जिस भाव में, जिस अंक पर, कुंडली में जिस भाव पर बैठा हुआ है, वहाँ से शनि की तीसरी, सातवीं और दसवीं दृष्टि पड़ती है। जहाँ पर शनि बैठा हुआ है उस भाव को भी गिनना है और वहाँ से दृष्टियाँ गिननी है। जैसे मान लीजिए किसी कुंडली में लग्न में शनि बैठा हुआ है तो लग्न से शनि तीसरे भाव को देखेगा तीसरी दृष्टि से, सातवें भाव को देखेगा सातवीं दृष्टि से, दसवें भाव को देखेगा दसवीं दृष्टि से। तो वक्री शनि यदि सप्तम भाव में है तब भी समस्या रहती है और शनि की दृष्टि दूसरे भाव पर है। मान लीजिए जैसे शनि आपकी कुंडली में वक्री है और बारहवें भाव में बैठा हुआ है, वक्री है आठवें भाव में बैठा हुआ है, वक्री है और शनि पांचवें भाव में बैठा हुआ है, ऐसी स्थिति में शनि की दृष्टि दूसरे भाव पर पड़ेगी। पांचवें भाव में शनि है वक्री स्थिति में तो दूसरे भाव को देखेगा। यदि शनि आठवें भाव में है तो सप्तम दृष्टि से दूसरे भाव को देखेगा। यदि शनि बारहवें भाव में है तो अपनी तीसरी दृष्टि से दूसरे भाव को देखेगा। इसी प्रकार से सप्तम भाव पर भी दृष्टि है शनि की। मान लीजिए जैसे शनि दशम भाव में वक्री होकर बैठा हुआ है तो अपनी दसवीं दृष्टि से सप्तम भाव को देखेगा। शनि यदि वक्री होकर लग्न में ही बैठा हुआ है तब भी सप्तम भाव को देखेगा। शनि वक्री होकर यदि पांचवें भाव में बैठा हुआ है तब भी सप्तम भाव को देखेगा तीसरी दृष्टि से। तो इस प्रकार से शनि की दृष्टि देखते हैं। इसके अलावा द्वितीय भाव का जो स्वामी है या सप्तम भाव का जो स्वामी है उसको भी देखें कि वह कुंडली में कहाँ पर है। उस पर भी यदि शनि की दृष्टि है, वक्री शनि की दृष्टि है, तब भी यह अशुभ योग बनेगा, इससे विवाह में देरी होती है। शनि की दृष्टि द्वितीय भाव, सप्तम भाव, द्वितीय भाव के स्वामी, सप्तम भाव के स्वामी इन पर पड़े तो विवाह में देरी होती है। और फिर उपाय क्या करें? उपाय के लिए आप नियमित पीपल को जल चढ़ावें, जल में थोड़ा सा गुड़ डाल लेवें और रविवार के दिन जल ना चढ़ावें। अन्य दिनों में आप जल चढ़ाएंगे तो आपको लाभ मिलेगा। दूसरी स्थिति, शनिवार के दिन आप तिल का तेल है या उड़द है, उड़द की दाल है या नीले वस्त्र हैं, उनका दान कर सकते हैं। घर में पुराने वस्त्र हैं उनको भी आप यदि काम में नहीं लेते हैं तो उनका दान कर सकते हैं। घर में कोई लोहे की वस्तु है, जंग लगी है तो उस पर आप कलर कर सकते हैं। घर में ज़्यादा, आपके घर में ज़्यादा लोहा है और उसका कोई उपयोग नहीं है तो उसे आप बेच दें। जो अनावश्यक वस्तुएं हैं जिसे भंगार कहते हैं उसे आप बेच देवें तो उससे भी ठीक रहता है। इसके अलावा घर में यदि रद्दी है, अखबार की रद्दी है तो उसे भी आप बेच दें, उससे भी लाभ मिलता है आपको। तो घर में किसी प्रकार का व्यर्थ सामान नहीं रखें और विशेषकर शनि के उपाय जैसे उड़द है, तिल का तेल है, उसका दान करेंगे शनिवार के दिन तो लाभ मिलता है। पीपल की पूजा करेंगे तो लाभ मिलता है। और आवश्यकता विशेष में जैसे मेष लग्न है, कर्क लग्न है, सिंह लग्न है, वृश्चिक लग्न है, धनु लग्न है, मीन लग्न है, इन छह लग्नों में शनि के मंत्रों का जाप भी आप कर सकते हैं। गायत्री मंत्र का भी नियमित जाप करते हैं तब भी लाभ मिलता है। शनि के लिए विशेषकर लिखा है कि महामृत्युंजय मंत्र और शिव की उपासना करते हैं तब भी शनि के दोष दूर होते हैं। हनुमान जी की उपासना भी आप कर सकते हैं, लेकिन महामृत्युंजय मंत्र, शिव की उपासना, गायत्री मंत्र का पाठ करना ज़्यादा श्रेष्ठ रहता है। हनुमान जी की उपासना अन्य स्थितियों में जहाँ शनि दूसरे योग बनाता है, अशुभ योग, तो वहाँ शनि के लिए हम हनुमान जी की उपासना करते हैं। और यहाँ पर अगर ऐसी स्थिति है कि विवाह नहीं हो रहा है तो आप शिव की उपासना करें, शिव के मंत्रों का जाप करें, भगवान शिव की आराधना करें। रुद्राभिषेक करने से भी लाभ मिलता है और गायत्री मंत्र का पाठ नियमित करें, वह भी आपके लिए शुभ रहेगा। तो उपाय करेंगे तो लाभ अवश्य मिलेगा। और यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसे शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।